नमस्कार अज़तों, आई टूब चैनल एक्जाम लर्नर में आपका स्वागत है दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग यूपी टेट एक्जाम 2021 के लिए जोखी 28 नॉवंबर को आयो जित होने माला है परियावरण अधियन का प्रैक्टिस सेट 10 हुआ हल करेंगे इसके पहले 9 प्रैक्टिस सेट हल कराया जा चुका है जो लोग नहीं देखें है, चैनल के प्रेलिस्ट में जाके आप वहाँ से देख सकते हैं तो वीडियो को लाइक शिर कर दिजेगा, चैनल पर पहली बारा है, चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, साथ में विल आइकन को प्रेस कर लिजेगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे और PDF इसका हमारे टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नेचे डिस्क्रिप्सर में टेलिग्राम का लिंक दे दिया गया, वहाँ से जॉइन करके आप PDF भी टाउनलोड कर सकते हैं तो आईए शुरू करते हैं परियाओ और अधियन का दस्वाँ प्रैक्टिस लेट दोस्तों ने दिया आप UPPSC या फिर UPCC एक्जाम के प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy Learning प्लेटफार्म एप से जुड़के आप अपने त्यारी को वहतर तरीके से कर सकते हैं और सब्सक्रिशन लेने के लिए हमारा रेफरल कोड यूज कीजिएगा एक्जाम लर्नर जिससे आपको 10% का डिसकाउंट देखने को मिलेगा सबसे पहले आपको Unacademy Learning प्लेट पर जाके डाउनलोड करना होगा उसके बाद अपने मोबाइल नंबर से आप लॉग इन करेंगे लॉग इन करने के बाद आप अपना गोल सेलेक्ट करेंगे यनि किस एक्जाम की आपको प्रिपरेशन करना है फिर उसी से रिलेटेट आपको सामने वेडियो देखने को मिलेगा Unacademy जोइन करने के एडवाइंटेज आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जो है अपना आनलाइन क्लास यहाँ पर ले सकते हैं और जो भी डाउट है आप के लिए यहाँ पर कर सकते हैं यूपी पेसी प्रिलिम्स जी एस पेपर फर्स्ट के लिए टेस सरी चलाया जा रहा है Unacademy पे यह आप देख सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया वहाँ पे जाकर चेक कर सकते हैं बैच कोर्से जो अबलेबल है उसके बार है लक्ष यूपी पेसी 22 जिसमें आपको एक साल में प्रिलिम्स और मेंस की जो है कंप्लीट त्यारी कराया जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दिया गया वहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं और भी जो कोर्से अबलेबल है अनकेडमी पे आप उसे भी जोईन कर सकते हैं और यहाँ पे फीस इस्ट्रक्चर दिया गया है अनकेडमी सब्सक्रिप्शन का तो इसे भी आप जो है देख लिजे और यह रेफरल कोड हमारे यूज कीजेगा जिससे आपको 10% का आइडिशनल डिसकाउंट भी देखने को मिलेगा तो उसके बाद जो है अनकेडमी का सूपर कामबो सब्सक्रिप्शन आफर अभी जो चला है वो आपको जो है मिल जाएगा और आप टेलिग्राम पे भी अनकेडमी को जोईन कर सकते हैं तो आप अभी अनकेडमी जोईन किजिए और अपनी त्यारी को जोई बहतर दरीके से करिए और एक्जाम को आप असानी से क्रैक कर सकते हैं दोस्तों पहला जो प्रशन है आप देख सकते हैं सिक्किम से गुजरने वाला अच्छांस निमलिखित में से किस एक से भी होकर यह गुजरता है तो चार बिकल्प है आपके सामने तो यहां पर जुसरी हो जाएगा यह आप संग राजस्थान से सिक्किम से गुजरने वाला अच्छांस रेखा राजस्थान से होकर गुजरती आप मैप में देखेंगे भारत के तो सिक्किम और राजस्थान जो एक ही अच्छांस रेखा पर जो आवजती थे हैं अगला जो प्रशन है बांगला देश में गंगा नदी को किस नाम से पुकारा जाता है तो यहाँ पे बी विकलब से हो जाएगा पद्मा गंगा यह आपका हरी द्वार में मैदानी भागों में प्रवेश करती है और जारखंड के सीमा परिष्थित राजमहल की पहाडी के उत नाम से जाना जाता है पद्मा की नाम से और गंगा नदी की कुल लंबाई देखा जाए तो पचीस सो पचीस किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है अगला प्रशन है उत्री गुलार्ध वर्ष का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है तो यह है 21 जून भी आपसे नहापे से हो जा यदि उत्री गुलार्ध में 21 जून को सबसे बड़ा दिन होगा तो दक्षडी गुलार्ध में 22 दिसंबर को सबसे बड़ा दिन होगा और वही 22 दिसंबर को उत्री गुलार्ध में सबसे छोटा दिन होगा अगला कोशन है समिधान सभा के चुने हुए अस्थाई अध्यक् अगला कुशन है निम्नांकित में से किस एक का कथन है कि संभिधान को संघात मक्ता के तंग ढाचे में नहीं ढाला गया है तो यहाँ पे C आपसन से होगा है डाक्टर भीमराव अमबेटकर डाक्टर भीमराव अमबेटकर ने एक संभिधान को संघात मक्ता के तंग ढाचे में नहीं ढाला गया है तथा यह एक ही कृत और संघात मक दोनों ही है अगला प्रशन है निमलखित में से किसकी संस्तुती पर भारती संभिधान में मूल करतब्य सामिल किया गया अगला प्रशन है भारत का नियंतरक यह महालेखाकार भारती संभिधान के भाग 4A के तहत और अनुच्छे देखा जाए तो 51A जोड़कर इसके अंतरगत नागरिकों के मूल करतब्यों को 42 में संभिधान संसुधन 1976 द्वारा सामिल किया गया था जो की सरदार सुरड सिंग समिती की अंसंसा पर यह अधारित था अगला प्रशन है भारत का नियंतरक यह महालेखाकार निमलिकित में से किसका एक मित्र यह मार्गदर्सक होता है तो D आप्सन से होगा लोक लेखा समीती का लोक लेखा समीती की कारेवाही की मध्यस्तता नियंत्रक योम महालेखा परिक्षक यानि की कैग करते हैं इस प्रकार वे इस समीती के मित्र योम मार्गदर्सक होते हैं और लोक लिखा समीती में पूछा जाता है कुल कितने सदस्ते होते हैं तो 22 सदस्ते होते हैं इसमें 15 सदस्ते लोक सभा से और 7 सदस्ते राजिसाभा से होते हैं अगला प्रश्ण है उत्रप्रदेश के लोकायुक्त की पद्धारण अवधी है तो यह आठ वर्स डी आपसनिहापे सही हो जाएगा उत्तरप्रदेश लोकायुक्त और उपलोकायुक्त अधिनियम 1975 के तहत लोकायुक्त अथवा उपलोकायुक्त की पद्धारण अवदी उसके पद्धारण करने की तिथी से 6 वर्स निधारित थी लेकिन यह वर्स 2012 में उत्तरप्रदेश लोकायुक्त और उप लोकायुक्त संसोधन अधनियम 2012 के द्वारा इसकी पद्धारण अवधी को 6 वर्स से बढ़ाकर 8 वर्स कर दिया गया है तो अब यह 8 वर्स हो गया है डी आप सन्यापे सही हो जाएगा अगला जो कोशन है भारती संबिधान के किस अनुचेद में राजजी की राजभासा या भासाएं अपनाने की प्रिक्रिया है तो यह है अनुचेद 345 स्री भी खल्प यहाँ पे सही हो जाएगा और इसमें किसी राजजी का बिधान मंडल और उस राजजी में प्रियोग होने वाली भासाओं में से किसी एक का राजभासा की रुप में प्रियोग कर सकेगा जबकि यहाँ पे आर्टिकल 343 दिया गया है यह संगे की राजभासा के संबंद में है और 344 यह आपका इसमें राजभासा के संबंद में आयोग तता संसत की समीति का अगठन है और 346 जो दिया गया है इसमें दो राजजीों के बीच पत्रादी की राजभासा का प्रियोजन है यहाँ पे सी आसन सही हो जाएगा अगला कोशन देखते हैं कि किस देश के राजनेतिक नेत्रितो को प्रिंसलिंग नाम से जाना जाता है तो यह है चीन सी बिकल्प यहाँ पे से हो जाएगा चीन के राजनेतिक नेत्रितो को प्रिंसलिंग नाम से जाना जाता है क्योंकि सासक कम्यूनिस्ट पार्टी में पदानुक्रम से सरोचता निधारित होती है अगला प्रशने सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के अधियन को कहते हैं तो यह कहला आता है ओलेरी कल्चर डी आप सुनिया पे सही हो जाएगा और ओलेरी कल्चर के अंतरगत सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के उत्पादन का अधियन किया जाता है फ्लोरी कल्चर यह आपका फूलों से संबंदित है पोमोलाजी फलों से संबंदित है और हाटी कल्चर यह आपका बागवानी से संबंदित है अगला प्रश्ण है मसरूम क्या है तो यहां पर जो सही हो जाएगा यह आप्शन कवक है कुकुरमुत्ता याने की मसरूम एक कवक याने की फंगी होता है जिसका हम खादिपदार्थ के रूप में सब्जी बनाने में उपियोग करते हैं तो E option सही हो जाएगा यहाँ अगला question देखते हैं कि निम्लिखित में कौन परजीनी पादप है तो इसमें golden chowel, golden rice, C option सही हो जाए golden rice एक परजीनी या कह सकते हैं कि ट्रांसजेनिक पादप है जिसे genetic engineering की मदद से तयार किया गया है और इसमें vitamin A पाया जाता है golden rice में आपका vitamin A मिलता है अगला question है निम्लिखित में कौन सा एक सत्य फल नहीं है तो इसमें save या आपका सत्य फल नहीं है जब फल के निर्माड में अंडास है कि अलामा कुछ अन्य भाग भी सामिल हो तो ऐसे फल को असत्य फल यानकि false fruit कहते हैं उदारव में save आ जाएगा काजू आ जाएगा नासपाति ये सभी असत्य फल की स्रेडी में आते हैं तो save आपसन में इसलिए A आपसन सही हो जाएगा अगला प्रश्ण है सतत्विकास लक्षे 2020 के सुचकांक में भारत का कौन सा अस्थान है तो भारत का अस्थान इसमें है एक सो सत्रहवा एए आपसन सही हो जाएगा सतत्विकास लक्षे सुचकांक दोयर भी इसमें सुईडन पहले अस्थान पे है और भारत का रैंक इसमें है एक सो सत्रहवा अगला कोशन है निमलिखित में से किस कारे से पारिश्थितिक संतुलन विगड़ता है तो यहाँ पे एए आपसन सही हो जाएगा लकड़ी काटने से अगला प्रशन है जै बिवित्ता का सबसे महत्पूर पहलू का उनसा है तो यहाँ पे जुसे हो जाएगा आपका डी आपसन पारिश्थितिक तंत्र का निर्वहन जै बिवित्ता का सबसे महत्पूर पहलू है पारिश्थितिक तंत्र का निर्वहन और यह कारी बिभिन अस्तरों पर किया जाता है जै बिभिता आनुवांसिक जाती समुदाय वो पारितंत्र के अस्तर पर बिभिन प्रकार के कारी करके पारिस्तितिक तंत्र का निर्वहन करती है आपको पहले भी बताया गया है जै बिभिता सब्द का प्रियोग जो है किस ने किया था और जे विवित्ता दिवस कब मानाया जाता है तो बाइस माई को जे विवित्ता दिवस मानाया जाता है अगला कोश्य ने बैस्विक उस्मन के फलस्वरूप निमलिखित में किसकी बारम बारता और प्रचंडता बढ़ रही है तो यहां पे आपका डी आफ्सन सी हो जाएगा उप्रोक्त सभी वैस्विक उस्मन यानि की ग्लोवल वार्मिंग ये प्रित्वी पर जीवन के समच सबसे गंभीर चुनोती है और एक जो है संस्था आईपी सीसी के अमसार वैस्विक उस्मन से ग्लैसियर के पिघलने की दरबढ़ेगी समुद्री जलस्तर में ब प्रिद्धी होगी चक्रवाद, तुफान, बावंडर, आदी की जो है बारंबारता यों तीब्रता में भी प्रिद्धी होगी तो आपका डी विकल्प से हो जाएगा उप्रोक्त सभी की नेक्स्ट कोशेन है ओजोन परत संडक्षंड दिवस कब मनाया जाता है तो आप सबको पता होगा 16 सितंबर को ये भी खल्प यहाँ पे सही हो जाएगा वर्स 1994 में संयुक्तराष्ट महासभाने प्रती वर्स 16 सितंबर को अंतराष्टी ओजोन प्रत संडक्षंड दिवस के रुप में मनाने की घोशना की थी और वर्स दोहर 20 ओजोन दिवस का मुख्य बिस है यानि कि थीम जो था यानि कि 35 years of ओजोन लेयर प्रोटेक्षन इसका भारती सर्वेक्षन बिभाग ये बिज्ञान और प्रद्योगी की बिभाग की अधीन राष्टी सर्वेक्षन और मानचित्रन के लिए भारती सरकार का एक प्राचिनितम बिभाग है और इसकी अस्थापना 1766 भी में की गई थी और इसका संबंध परियावरण से नहीं है बाकी बिज्ञान और प्रियावरण केंद्र भारती बनस्पति सर्वेक्षन संस्थान भारती बनजीव संस्थान इन सभी का संबंध प्रियावरण से है अगला प्रश्ण है भारत के निमलिखित जयो भंडारों में से कौन गारो पहाड़ियों पर फैला हुआ है तो यह है नोकरेक जो की आपका ये मेघाले में है नोकरेक जयो भंडार ये गारो पहाड़ियों पर फैला हुआ है जबकि अगस्ते मलाई जो दिया गया है ये पश्मी घाट पर है और दिहांग दिबांग ये आपका अवडांचल में अपर सियांग और पश्मी सियांग वो दिबां घाटी में फैला हुआ है और नंदा देवी यह आपका उत्राखंड में है अगला प्रशन है चिनार बन जियो बिहार आवस्थित है तो यह केरल में है भी आफसन सही हो जाएगा आपका और अगला कोशन देखते हैं कि भोपाल में यूनियन कारबाइट फैक्टरी से जो गैस रिस गई थी वह थी तो आप सभी को पता होगा भोपाल गैस कान उसमें यमाईसी गैस था यानि कि मिथाईल आईसो साइनाइट सी आपसन सही हो जाएगा और यह घटना आपका दो से तीन दिसंबर 1984 को हुआ था और यह आपका मध्यपरदेश की भोपाल में भोपाल जो है कान्ड हुआ था जिसमें यमाईसी गैस का रिशाव हो गया था और इसी से रिलेटेट है आपका चेर्नोबिल त्रासदी और यह आपका यूक्रेन में हुआ था चेर्नोबिल त्रासदी जो की 1986 में हुआ था तो यह दोनों महलपूर है याद रखेगा आपका भोपाल गैस कान्ड पूछ जाए कब हुआ था तो 2-3 दिसंबर 1984 का हुआ था और इसमें कौन सी गैस का रिशाव होई थी तो मेथाईद आईसोसाइनाइट यानि की एमाईसी गैस का रिशाव हुआ था अगला प्रशन है बिटामिनों के बारे में निम्लखित में से कौन सा कथन सही नहीं है तो इसमें D आपसन देख सकते हैं आप बिटामिन के दिया क्या है जल में घूलन सील बिटामिन है तो यहाँ पर D आपसन क्या है यह सही नहीं है अगला प्रशन मानों आहार में पालिस किये हुए चावल के उप्योग से निम्लखित रोग हो जाता है तो वह होता है बेरी-बेरी, D आपसन यहाँ पर सही हो जाएगा मानों आहार में पालिस किये हुए चावल के उप्योग से बेरी-बेरी रोग हो जाता है अगला प्रशन देखते हैं कि एक से पंद्रय फरवरी-दुयरी कीस के मध्ये रास्ट्री जन जातिय परव आदी महोत सौ कहां आयोजित किया गया है तो यह किया गया है नई दिल्ली में यह आपसनिया पर सही हो जाएगा और अगला प्रश्ण है जनवरी 2022 में राष्ट्री स्वास्ति प्राधीकरण ने किसे आयुषमान भारत या प्रधान मंत्री जन आरोग योजना के नए मुख्य कारेकारी अधिकारी की रूप में नियुक्त किया है तो इनका नाम है डाक्टर आर्यस सर्मा डी आपसे नहाँ पर सही हो जाएगा जनवरी 2021 में ट्राई की पूर्व अधिक्ष आर्यस सर्मा इराष्टी स्वास्त प्राधीकरण याने कि नेची के द्वारा कार्यान विद की जाने वाली आईश्मान भारत योजना के नए मुख्य कारेकारी अधिकारी जिसे कहते हैं CEO और इस पत पर हुआ है इंद्र भूशन का अस्थान लिंगे अगला कुशन है विस्व रेडियो दीवस कब मनाया जाता है तो इस मनाया जाता है तेरे फरवरी को यह आपसे नहाँ पर सही हो जाएगा अगला प्रशन है दस फरवरी दोयरी कीस हयात रेजिंसी होटल मुंबई में संपन फेमिना मिस इंडिया दोयर्वी इसका खिताब किसने जीता है तो इनका नाम है मानसा यह बारारसी से हैं तो यह आपसन आपका सही हो जाएगा और अगला जो प्रशन है और यह अंतिम कोशन है देश की पहली भूतापिय बिचली परियोचना कहा अस्थापित की जाएगी तो यह पूगा गाउं में अस्थापित किया जाएगा यह विकल्प यहाँ पे से हो जाएगा फरवरी 22 में प्रकासित रिपोर्टों के अनुसार देश की पहली भूतापिय परियोजना पूर्वी लद्दाख ये आपका लद्दाख में है पूर्वी लद्दाख के पूगा गाउं में अस्थापित की जाएगी तो ये आपसन सही हो जाएगा तो दोस्तों ये था आपका परिया औरड अधियन का दसुआ प्रेक्टी सेट इसके पहले 9 प्रेक्टी सेट हल कराए जा चुके हैं तो ये दिया आप लोग नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाएगा आपको वहां से सभी प्रेक्टी सेट मिल जाएगे तो वीडियो अच्छा लगा हो त PPSC PCS मेंस के लिए हिंदी और इससे बैच जो है आपका 12 नौंबर से शुरू कर दिया गया है तो जो लोग इस बैच से जूना चाहते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया वहाँ से जाके आप जूर सकते हैं और विजय भौर नाम से आपको ये देखने को मिलेगा तो जल सी जल आप जूर सकते हैं वन मंथ का ये डियूरेशन है और हिंदी मेडियम के छात्रों के लिए है तो आप इसे जूर सकते हैं अनकैडमी का लर्निंग है इंस्टाल कर लिजेगा वहाँ से जाके आप जूर कर सकते हैं और हमारे रेफरेल कोड एक्जाम लर्नर जरूर यूज कीजेगा जिससे आपको 10% का डिसकाउंट भी देखने को मिलेगा तो ये रेफरेल कोड आप सब्सक्रिप्शन लेते समय यूज जरूर कीजेगा